नमस्कार, आशा करता हूं आप सब अच्छे होंगे और आपकी स्टडी भी अच्छी चल रही होगी। आपके लिए एक लेटेस्ट अपडेट लेके आया हूं राजस्थान की नई भर्ती पटवारी भर्ती की। काफ़ी टाइम से बहुत सारे कैंडिडेट इंतज़ार कर रहे थे कि राजस्थान के अंदर पटवारी की भर्ती कब आएगी, तो अब आपका इंतज़ार ख़त्म होने वाला है। हर एक चीज़ आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं, कितने पदों पे भर्ती आएगी, ऑफिशियल जानकारी कहां से मिली है, किसने दी है और क्या Cet 2024 में ये शामिल होगी या नहीं होगी, हर एक चीज़ मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। अगर आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और मेरे साथ आखिरी तक जुड़े रहें। अब बात करते हैं कि राजस्थान के अंदर बहुत सारी भर्तियां आती है सीईटी से और विदाउट सीईटी। पटवारी भर्ती थी, उसमें बहुत सारे कैंडिडेट कंफ्यूज थे कि ये भर्ती सीईटी के अंदर शामिल होगी या नहीं होगी, क्योंकि ये भर्ती 2021 के बाद ये भर्ती हमें देखने को नहीं मिली। तो काफ़ी टाइम से कैंडिडेट इंतज़ार कर रहे हैं और बहुत सारे कैंडिडेट कंफ्यूजन में थे क्या ये सीईटी में होगी या नहीं होगी। बट अब आपका इंतज़ार ख़त्म हो गया है। इस भर्ती के रिगार्डिंग ऑफिशियल न्यूज़ आ गई है। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के जो सचिव है उन्होंने बता दिया है कि ये भर्ती सीईटी में शामिल होगी, कितनों पदों पे भर्ती आएगी और ऑफिशियल नोटिफिकेशन कब जारी होगा वो भी मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। चलो पहले उनकी न्यूज़ को देख लेते हैं, उन्होंने क्या जानकारी दी है वो ही मैं आपके साथ शेयर कर लेता हूँ। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने फ्रेंड सर्किल में। जैसे आपको पता है हमारे कर्मचारी चयन बोर्ड के जो अध्यक्ष है डॉक्टर भाग चंद बधाल जी, उन्होंने बताया है कुछ अभ्यर्थी पूछ रहे हैं कि क्या पटवारी भर्ती पदों, पटवारी के रिक्त पदों पर भर्ती समान पात्रता परीक्षा जो कि हमारे सीईटी के अंतर्गत की जाएगी, इनसे पूछा है क्या पटवारी सीईटी से होगा, तो इन्होंने बोला है जी हाँ, मतलब पटवारी बिल्कुल सीईटी से होगा। अब पटवारी के रिक्त पदों पर भर्ती सीईटी के माध्यम से ही की जाएगी। राजस्व मंडल ने ये क्या बोला है इन्होंने कि राजस्व मंडल अजमेर ने दो हज़ार नौ सौ अट्ठानवे, मतलब करीब करीब कितने 3000 पदों के आसपास, कितने 3000 पद हो गए रिक्त पदों पर पटवारी भर्ती हेतु अभ्यर्थना बोर्ड को भिजवा दी है। मतलब अब जो पटवारी की भर्ती आएगी वो कैसे आने वाली है, सीईटी से आने वाली है। किससे? कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट है हमारा, समान पात्रता परीक्षा सीईटी से होने वाली है पटवारी भर्ती 2024। अब बताऊं मैं इसका नोटिफिकेशन कब जारी होगा। अगर इसके नोटिफिकेशन जारी होने की बात करें तो इसका नोटिफिकेशन जारी होगा हमारा 4 जून के बाद, क्योंकि 4 जून को आचार संहिता खत्म हो जाएगी, इलेक्शन का रिजल्ट आ जाएगा, उसके बाद ही नोटिफिकेशन जारी होगा। अब सबसे बड़ा कंफ्यूजन है, क्या ये जो पटवारी की भर्ती आएगी नई 2024 वाली, ये क्या सीईटी 2022-23 के अंतर्गत आएगी या सीईटी 2024 से आएगी, मतलब Cet 2024 में भी तो होना है, और जो सीईटी पुराने वाला है हमारा 22-23 वाला, क्या इससे आएगी? अगर 22-23 वाले से आएगी तो बहुत सारे कैंडिडेट को इसमें नुकसान होने वाला है। अगर Cet 2024 में आएगी तो इसमें फिर क्या होगा, देखते हैं सीईटी में कितना 15 गुना से बुलाते हैं या 40 या 50% क्राइटेरिया करते हैं, क्या होने वाला है। ये भी जो भी अपडेट होगी तो मैं आपको इसी चैनल पे इन्फॉर्म करने वाला हूं। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। आप हमारा व्हाट्सअप और Telegram ग्रुप ज्वाइन कर लें, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब बात करते हैं सीईटी 2022-23 में आए तो काफ़ी नुकसान है, बहुत सारे कैंडिडेट के सीईटी में कम नंबर है, बहुत सारे कैंडिडेट ने सीईटी दिया ही नहीं। सीईटी 2024 में आएगी तो उसमें क्राइटेरिया थोड़ा इन्हें चेंज करना चाहिए, 15 गुना की जगह 40 या 50% वाले कैंडिडेट को बुलाना चाहिए। ये मेन इसमें अभी कंफ्यूजन बना हुआ है, देखते हैं कौन सी सीटी से ये भर्ती आती है, कैसे करवाते हैं अभी तक। बट इन्होंने ये कंफर्म कर दिया है, आपके कंफ्यूजन दूर कर दिया है कि पटवारी भर्ती सीईटी 2024 या 23 का तो नहीं बताया, बट सीटी से ही होने वाली है पटवारी 2024 वाली भर्ती। तो इसी तरह की लेटेस्ट जॉब अपडेट पाने के लिए, एग्जाम से संबंधित न्यूज़ पाने के लिए मेरे साथ जुड़े रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, धन्यवाद।